ओम साइनाधाय नमा साइ बाबा हर साइ भक्त के दिलों में राज करते हैं शिर्डी में हर साल बाबा के लाखो भक्त उनकी प्रतिमा को देखने के लिए और उनकी एक चलत पानी के लिए दूर दूर से खिचे चले आते हैं बाबा और बाबा के उन करोडो भक्तों में एक अलग सा लगाव है जिसे शब्दों में बयान करना बहुत ही मुश्किल है हर भक्त अपनी भक्ती अपने अंदाज में बाबा को समर्पित करते हैं आज के इस वीडियो में हम आपको साई भक्तों की इसी भक्ती और अपार शद्धा के बारे में बताने जा रहे हैं जो हर सीमा को पार कर गई आज के इस वीडियो में हम एक ऐसी अलोकेक और अद्भुत साई बाबा की मूर्ति के बारे में बताने वाले हैं जो अपने आप में देखने लायक है और 116 फीट उची लंबी है। माना जाता है कि ऐसी लंबी और विशालकाई मूर्ती शायद ही कहीं दुनिया में है। वैसे तो हर मूर्ती बाबा की खास है लेकिन ये मूर्ती आपको बताता है कि साई भक्त किस हद तक साई बाबा से प्रेम करते हैं। यह मूर्ती को आंद्रप्रदेश की इस्ट गोदावरी जिले के काकिनाडा कस्बे के रेपुर गाउं में बनवाया गया है। इस मंदिर का कार्यभार रेपुर स्री शिरडी साई बाबा सेवाश्रम के पास है। रेपुर साई मंदिर काकिनाडा सिटी से बाई रोड दस किलोमीटर की दूरी पर है और काकिनाडा रेलवे स्टेशन से 21 मिनिट की दूरी पर है। भारत के हर कोने से काकिनाडा स्टेशन बहुत ही आसानी से पहुंचा जा सकता है साई बाबा की मूर्ती बैठी हुई बनाई गई है मूर्ती के बैठने का स्थान करीब चार मंजल उचाई पर है इसका बाया पैर करीब 18 फीट उचाई पर है पर ये पैर और बैठने का पॉस्चर ही मंदिर के स्ट्रक्चर की तरह काम करता है साही पापा की इस मूर्टी को बनाने के लिए पूरे 11 साल लगे इसको साल 2001 में बनाना शुरू किया गया था और बन कर ये तयार हुआ 1 जनवरी 2012 को साही पापा की इस अद्बुत मूर्टी को बनाने में करोडों का सामान लग गया इस मूर्टी को बनाने में लगभग 3 करोड का खचा आया और लगभग 2 करोड का सिमेंट लगा तब जाकर ये 1000 टन से भी ज्यादा भारी मूर्टी को बनाया जा सका खास बात ये है कि इसे बनाने के बाद 500 साल की गैरेंटी भी दी गई थी इस बड़ी मूर्ती के ठीक सामने एक संगे मर्गमर से बनी साही बाबा की मूर्ती भी है जिसे भक्तों के लिए पूजा करने के मकसद से बनवाया गया है यहां साही बाबा के कई तरह के रूप देखे जा सकते हैं इस विशाल मूर्ती को देखने के लिए दुनिया भर से सहलानी आते हैं और अपने आखों से या अद्भुद मूर्ती के दशन करते हैं वैसे तो हर मूर्ती बाबा की खास है और साही बाबा का जो सरल अंदाज है वो अपने आप में अनूठा है बाबा को सचे मन से कोई भी पुकार ले वो हर तरह से उनकी मदद करने के लिए पहुँच जाते है बाबा की गृपा हर भक्त पर ऐसे ही बरसते रहे इसी आशा के साथ इस वीडियो को समाप्त करते हैं अगर यह वीडियो आपको पसंद आता है तो लाइक, शेर और सब्सक्राइब जरूर कीजेगा और सब्सक्राइब बटन के पास में जो बेल बटन है उसे दबाना ना भोले ताके हमारे हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंसते रहे